Welcome to O two IAS Academy. Myself is K. S. Sandhu और आज मैं शुरू करने जा रहा हूँ मॉडर्न इंडिया के बहुत ही इम्पॉर्टेंट और कुछ रेलिवेंट टॉपिक जिनमें अक्सर UPSC और स्टेट Civil Service में जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं, चाहे वो प्री हो चाहे Mains का एग्ज़ाम लिया जाए। सो स्टूडेंट, क्योंकि हम सभी Civil service के लिए प्रेपरेशन जो है वो कर रहे हैं, तो आज हम इसकी थोड़ा हिस्ट्री को जो है थोड़ा रीड करेंगे कि Civil service का जो ओरिजिन है वो इंडिया में कब होता है, किस तरह से किया जाता है और ऐसे कौन से इम्पोर्टेंट उस समय के ब्रिटिश गवर्नर जनरल रहे हैं जिनका इसको इवॉल्व करने में बहुत लीडिंग रोल जो है वो रहा है। तो इसमें हम खास करके प्री इंडिपेंडेंस इरा की जो हिस्ट्री है उसको आज के lecture में हम स्टडी करेंगे। इस पूरे lecture का जो पीडीएफ है वो आपको हमारे Telegram channel पे अवेलेबल होगा और जो स्टूडेंट अभी नए हैं वो इस Telegram channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना पूरा पीडीएफ जो है वो lecture का स्टडी कर सकते हैं। इस चैनल का जो लिंक है वो यहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ है और ये लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है वो अवेलेबल होगा। And student, O two IAS Academy का एक एंड्रॉयड बेस्ड ऐप भी है, आप इसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए बहुत सारे जो कोर्सेज़ हैं वो यहाँ पे अवेलेबल हैं। जो स्टूडेंट एच एस अलाइड के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए टेस्ट सीरीज़ यहाँ पे अवेलेबल है। इस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करके वो अपना Mains का आंसर राइटिंग को और भी बेटर कर सकते हैं। और जो स्टूडेंट अभी घर पे बैठे तैयारी करना शुरू सोच रहे हैं उनके लिए भी यहाँ पे फाउंडेशन बैच जो है वो अवेलेबल है। और हिमाचल जीके के लिए भी हमने यहाँ पे कोर्स जो है वो यहाँ पे डिज़ाइन किया हुआ है। तो इनमें से कोई भी एक कोर्स जो है वो आप यहाँ पे अपनी नीड के अकॉर्डिंग यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। सो, चलिए आज का lecture शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें जो लर्न करना है कि इसकी शुरुआत कैसे होती है, किस तरह से Civil Service इंडिया में अपना जो बिगिनिंग है उसकी यहाँ पे होती है। जैसा कि हम जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक ट्रेडिंग कंपनी होती है और लेकिन औरंगजेब की डेथ के बाद जिस तरह से मुग़ल एम्पायर जो डिक्लाइन करती है तो कहीं जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो उस समय की पॉलिटिकल सिचुएशन को समझते हुए कुछ इस तरह के स्टेप उठाती है कि ये बैटल ऑफ प्लासी जो 1757 में होती है उसके बाद एक ट्रेडिंग कंपनी से एक रूलर कंपनी बन जाती है और धीरे धीरे ये इंडिया का जो बंग, मॉडर्न बंगाल, बिहार, उड़ीसा का रीजन है उसको वन बाय वन कैप्चर करना शुरू कर देती है। अब बहुत बड़ा टेरिटोरियल एम्पायर इनके नीचे आ चुका होता है। उसी को गवर्न करने के लिए ही इन्होंने एक नया एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम इंट्रोड्यूस किया जो Civil service पे बेस्ड था। यहाँ पे उस समय के जो सिविल सर्वेंट होते थे इनकी अपॉइंटमेंट जो उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी के डायरेक्टर होते थे लंदन बेस्ड, वो इसकी यहाँ पे किया करते थे। और ये जो सिविल सर्वेंट की अपॉइंटमेंट होती थी ये बहुत नामी फैमिलीज़ के बच्चे होते थे जिनको एक कहीं ना कहीं सिफारिश और फेवर के चलते इनको इंडिया में अपॉइंट जो था उस समय किया जाता था। उस समय क्योंकि कंपनी का कोई फ़र्क नहीं था, there was no Difference between commercial and political function, तो सारी जो पावर थी वो एक ही पर्सन के हाथ में थी। तो इसका रिजल्ट हमें देखने को मिलता है कि 1764 के बाद बहुत सारे करप्शन के एलिगेशन जो हैं वो सामने निकल के आते हैं और इसके लिए एक करप्शन जो है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फैलनी शुरू हो जाती है। तो उसी करप्शन को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे वैरन हास्टिंग जो है, जहाँ पे जो आप पिक्चर यहाँ पे आप देख रहे हैं, वैरन हेस्टिंग यहाँ पे आते हैं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को थोड़ा ऑर्गेनाइज करने के लिए और ये जो सिविल सर्वेंट हैं इनको थोड़ा बेटर ऑर्गेनाइज करने के लिए वैरन हास्टिंग यहाँ पे आके कंपनी के जो कमर्शियल और एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन होते हैं इनको यहाँ पे अलग-अलग कर देते हैं ताकि इस करप्शन की प्रॉब्लम को यहाँ पे शॉर्ट आउट यहाँ पे किया जा सके। तो वैरन हेस्टिंग यहाँ पे थोड़ा इसे ऑर्गेनाइज करने की यहाँ पे कोशिश ज़रूर करते हैं, लेकिन अभी भी प्रॉब्लम जो है वो लिंगर ऑन करती है। करप्शन और कहीं ना कहीं मिस एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अभी भी इंडिया में चल रहा होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट गवर्नर जनरल हमें यहाँ पे जिनका एक लीडिंग रोल रहता है Civil Service को रिफॉर्म करने में और इसे पूरा ऑर्गेनाइज करने में, वो थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस इससे पहले जो ब्रिटिश फोर्सेस थी उनको लीड कर रहे थे in the American war of independence जो 1776 में वहाँ पे हुई थी। तो उसके बाद इनको यहाँ पे इंडिया में भेजा जाता है। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था कि किस तरह से एक गवर्नेंस जो होनी चाहिए और अगर आपकी गवर्नेंस जो है वो ग्राउंड लेवल पे अच्छी नहीं है तो अमेरिका जैसे रिवोल्ट जो है वो दूसरी कॉलोनीज़ में भी हो सकते हैं। तो इसी के चलते ये क्या करते हैं कि ये पूरी तरह से Civil Services को यहाँ पे ऑर्गेनाइज करते हैं, इसे प्रॉपर एक फॉर्म में लेके आते हैं, प्रॉपर डेजिग्नेशन यहाँ पे दिए जाते हैं ताकि जो एक तरह का मिस एडमिनिस्ट्रेशन था उसको यहाँ पे रोका जा सके। और इनकी इसी ऑर्गेनाइजेशन की वजह से ही चार्ल्स कॉर्नवालिस जो हैं, he is known as the father of the civil service in India here. ये करप्शन को ख़त्म करने के लिए बहुत सारे स्टेप उठाते हैं, जैसे कि जितने भी उस समय सिविल सर्वेंट्स होते हैं उनकी सैलरी को बढ़ा दिया जाता है और जो भी Civil services के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो उन्हें मना कर दिया जाता है कि आप कोई भी प्रेजेंट या किसी भी तरह का जो रिश्वत या गिफ्ट जो है वो यहाँ पे रिसीव नहीं करेंगे। तो एक तरह से Civil Service को पहली बार एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज करने वाले जो गवर्नर जनरल थे, he was Lord Cornwallis. Lord Cornwallis के बाद जो नेक्स्ट गवर्नर जनरल आते हैं वेल्सले, इनका भी खास इंपॉर्टेंट रोल जो है वो Civil Service ऑर्गेनाइजेशन में रहता है। इनकी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर देखा जाए तो इन्हीं के टाइम पे ही जो फोर्थ एंग्लो मैसूर वार है वो होती है, जिसमें टीपू सुल्तान की डेथ हो जाती है। अब ये क्या करते हैं, ये कैलकाटा में फोर्ट विलियम कॉलेज जो है वो यहाँ पे इस्टेब्लिश करते हैं, जहाँ पे जो भी उस समय के जो यंग रिक्रूट होते हैं उनको ट्रेन जो है ट्रेनिंग जो है वहाँ पे किया जा सके। तो उनकी ट्रेनिंग के लिए ये फोर्ट विलियम कॉलेज जो है इन इनके द्वारा सेटअप किया जाता है। लेकिन क्योंकि जो कंपनी के डायरेक्टर होते हैं उनके द्वारा ये सारी अपॉइंटमेंट जो है सिविल सर्वेंट की लंदन के में ही नॉमिनेशन के अकॉर्डिंग वहाँ पे की जाती थी, तो वो कहीं ना कहीं नहीं चाहते थे कि उनका कंट्रोल जो है वो Civil Service से कहीं वीक पड़े। तो इसलिए जो डायरेक्टर थे उन्होंने इसको डिसअप्रूव कर दिया कि हम यहाँ पे कॉलेज जो है इसको अप्रूव नहीं करेंगे। तो इस कॉलेज को ट्रेनिंग पर्पज़ के लिए अप्रूवल नहीं मिलता है। तो इसलिए अभी भी जो ईस्ट इंडिया जो कॉलेज है इसको हैलेबेरी इंग्लैंड में ही यहाँ पे इसे यूज़ किया जाता है और यहीं पर ही दो साल की जो कंपलसरी ट्रेनिंग होती थी Civil Service रिक्रूटमेंट की, वो वहाँ पे की जाती थी। तो अभी ये ट्रेनिंग जो थी हैलेबेरी इंग्लैंड में थी, इसे फोर्ट विलियम कॉलेज में इसे जो था नहीं रखा गया था। इसके बाद जैसा कि आप पिक्चर यहाँ पे आप देख रहे हैं, Satyendra Nath Tagore, he was the first Indian to join the Indian civil services here. अब ये कैसे पॉसिबल होता है कि एक इंडियन जो है वो Civil Service में आने आ, मतलब पॉसिबिलिटी हो पाती है, क्योंकि आ, जिस तरह से कॉर्नवालिस और वेल्सले आते हैं, ये कभी नहीं चाहते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट कभी नहीं चाहती थी या कंपनी कभी नहीं चाहती थी कोई इंडियन जो है वो Civil Service में यहाँ पे इन्वॉल्व हो, यहाँ पे जहाँ एम्प्लॉय किया जाए। अब होता क्या है कि 1853 के बाद कुछ रिकमेंडेशन जो हैं, जो कि लॉर्ड मैकले जो होते हैं, जो फर्स्ट चेयरपर्सन थे लॉ कमीशन के, उनके द्वारा Civil Service कमेटी के भी वो चेयरमैन थे, तो उनके द्वारा कुछ रिकमेंडेशन दी जाती हैं जिसमें वो रिकमेंड करते हैं कि कि जो जो Civil Service, जो फ्यूचर सिविल सर्वेंट है उनका जो अपॉइंटमेंट है वो एक ओपन कंपटीशन के बेस पे किया जाए, ना कि सिंपल एक नॉमिनेशन पे बेस पे किया जाए। तो एक ओपन कंपटीशन की जो पहली बार जो शुरुआत है वो चार्टर एक्ट ऑफ 1853 में होती है। हालांकि 1833 में भी ये ऑप्शन रखी जाती है लेकिन इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता है। तो फाइनली 1853 में इस Civil Service के जो कंपटीशन है इसको ओपन कर दिया जाता है और इसके बाद Indian civil service act 1861 जो है इसको पास कर दिया जाता है। और इसके अंदर भी कुछ कंडीशनें यहाँ पे रखी जाती हैं, जैसे कि Civil Service का जो एग्ज़ाम है वो इंग्लैंड में ही होगा, मीडियम जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा और जो सिलेबस है वो कहीं ना कहीं ग्रीक और लैटिन लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग के ऊपर ही बेस यहाँ पे रखा जाएगा। इसके बाद हम देखेंगे कि धीरे धीरे करके जो एक मैक्सिमम परमिसिबल एज थी Civil Service के लिए उसे धीरे धीरे कम कर कम किया गया। 23 year was the age in 1859। इसके बाद एक अगले साल इसे 22 साल कर दिया गया। उसके बाद फिर छः साल बाद इसे 21 साल कर दिया गया और 1878 के बाद इसे 19 साल कर दिया गया। यानी कि ब्रिटिश कहीं नहीं चाहते थे कि किसी तरह से भी जो इंडियन है वो इस कंपटीशन में आए और उस Civil Service का हिस्सा बने, लेकिन इंडियंस जो अपनी डिटर्मिनेशन और हार्ड वर्क के लिए जाने जाते हैं, इसी तरह से एक इंडियन जिनका नाम था सत्येंद्रनाथ टैगोर, ये पहले इंडियन बनते हैं जो Civil Service को क्वालिफाई करते हैं इन द ईयर 1863। यहाँ पे अगर आप मुझे कमेंट में यहाँ पे बता सकें कि इनके बाद ऐसे कौन से सेकंड इंडियन थे जिन्होंने Civil Service को क्रैक किया था। वो एक बहुत ही फेमस इकोनॉमिक हिस्टोरियन भी थे। उन्होंने रामायण महाभारत को ट्रांसलेट भी किया था और इसके साथ साथ वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रहे हैं। तो उनका नाम अगर आप मुझे यहाँ पे बता सकें in the comment box, I will be very thankful to you, to all of you. So इसके हम यहाँ पे देखेंगे कि 1853 में ये कंपटीशन ओपन आता है और सत्येंद्रनाथ जिस तरह से इसको कम्पीट करते हैं, इसके बाद एक के बाद एक जो है इंडियन भी जो है इस कंपटीशन में आना शुरू हो जाते हैं। अब इसके चलते 1885 में जब कांग्रेस की फॉर्मेशन की जाती है तो कांग्रेस भी एक पॉलिटिकल मुद्दा यहाँ पे उठाती है कि जो ज़्यादा से ज़्यादा इंडियंस हैं उनको एडमिनिस्ट्रेशन का जो है पार्ट यहाँ पे बनाया जाए। तो इसके चलते एक कमेटी अपॉइंट की जाती है, एटकिंसन कमेटी की यहाँ पे अपॉइंटमेंट होती है 1886 में। जो एटकिंसन थे, he was basically and lieutenant governor of the Punjab at that time. तो इनकी चेयरमैनशिप के नीचे ये कमेटी बनाई जाती है और ये कमेटी उस समय जो लॉर्ड डफरिन है वो इसको यहाँ पे अपॉइंट करते हैं। तो इस कमेटी की पहली रिकमेंडेशन होती है कि पहले जो सिविल सर्वेंट होते थे, civil service, they were known by the name of covenanted civil service. तो इन्हें कोवेनेंटेड एंड अनकोवेनेंटेड का जो यहाँ पे डिस्टिंक्शन था वो यहाँ पे ख़त्म कर दिया जाता है और यहाँ पे इसको तीन कैटेगरी में जो है इसे डिवाइड कर दिया जाता है। इंपीरियल इंडियन civil services, इसका एग्जामिनेशन इंग्लैंड में होगा, provincial civil services examination in India and subordinate civil service जिसका भी एग्जामिनेशन जो है वो यहाँ पे इंडियन होगा। और जो एज लिमिट है उसको दोबारा से रेज कर दिया गया, 23 साल इसको रेज यहाँ पे कर दिया गया। 1893 के पास भी जो हाउस ऑफ कॉमन था इंग्लैंड में, उन्होंने भी एक रेजोल्यूशन पास किया कि ये जो Civil Service का एग्जामिनेशन है ये इंडिया और इंग्लैंड में साइमल्टेनियसली होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि ये रिकमेंडेशन थी, अभी तक इसको इम्प्लीमेंटेशन इसका नहीं हुआ था। अभी भी ये जो एग्ज़ाम था सिर्फ लंदन में ही हो रहा था, इसको जो था इंडिया में इसका एग्जामिनेशन अभी नहीं लिया गया था, चाहे रिकमेंडेशन यहाँ पे आई थी। इसके बाद हम देखेंगे then comes the Montagu Chelmsford reform of 1919। तो इनके जो रिफॉर्म किए जाते हैं after the second world war, जिस तरह से गवर्नमेंट कुछ रिफॉर्म करने के प्रॉमिसेस कर रही थी, सेल्फ रूल की बात यहाँ पे कर रही थी, तो इन्होंने रिकमेंड किया कि जो Civil Service का एग्जामिनेशन है वो इंडिया और इंग्लैंड में साइमल्टेनियसली जो है वो यहाँ पे होना चाहिए। और इसके बाद उन्होंने ये भी रिकमेंड किया कि जो 1/3 रिक्रूटमेंट है वो इंडिया में होनी चाहिए और धीरे-धीरे 1.5% ये जो, अ, लेवल है उसको हमें इंक्रीज़ करते जाना है। यानी कि Indianisation of the civil service की कहीं ना शुरुआत जो है वो हम देखेंगे मोंटेगू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म से जो है आगे यहाँ पे बढ़ती है। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट कमीशन यहाँ पे अपॉइंट किया जाता है, this is known as Lee commission. 1924 में इसको अपॉइंट किया जाता है। ये कमीशन रिकमेंड करता है कि जो रिक्रूटमेंट है Indian civil service में, direct recruitment, it should be made on the basis of 50-50 parity, जिसमें फिफ्टीन जो है वो परसेंट यूरोपियन होने चाहिए और फिफ्टीन परसेंट जो है वो इंडियन होने चाहिए, और ये अगले पंद्रह साल तक जो है इसे अचीव कर लेना चाहिए। इसके चलते ही इन्होंने रिकमेंड किया कि एक पब्लिक सर्विस कमीशन की इस्टेब्लिशमेंट इमीडिएटली जो है वो यहाँ पे की जानी चाहिए, ताकि जो एग्ज़ाम है वो इंडिया में भी इसे लिया जा सके। और इसी के चलते हम यहाँ पे देखेंगे कि जो first Indian public service commission था, इसको फर्स्ट अक्टूबर 1926 में इस्टेब्लिश किया गया था और सर रोस बार्कर जो थे वो इसके पहले चेयरमैन थे वहाँ पे। ठीक है, तो इसे हम देखेंगे कि Lee commission was one of the very important step for the Indianization of the civil services at that time. इसके बाद 1935 का जो एक्ट आता है, जो एक लास्ट मेजर एक्ट है ब्रिटिश ब्रिटिशर का इंडिया में, इनकी इस एक्ट के अंदर भी रिकमेंड किया जाता है कि एक फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की अपॉइंटमेंट की जाए और एक प्रोविंशियल पब्लिक स्टेट सर्विस कमीशन की अपॉइंटमेंट की जाए, यानी कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की अपॉइंटमेंट जहाँ पे की जाए। तो यही जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन जिसकी अपॉइंटमेंट की जाती है, हम देखेंगे कि after independence it is converted into union public service commission में ये कन्वर्ट हो जाता है। और जैसे ही हमारा 26 जनवरी 1950 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इम्प्लीमेंट होता है, तो this is this commission also got a constitutional status here. State के नीचे भी हम यहाँ पे देखेंगे कि स्टेट के प्रोविंसेस लेवल पे भी सेवन पब्लिक सर्विस कमीशन जो थे वो 1937 में इस्टेब्लिश किए गए थे। ये जो सात पब्लिक सर्विस कमीशन थे, they were included the provinces of Assam जो शिलोंग बेस्ड था, Bengal based and Calcutta, Bombay and Sindh based and Bombay, central provinces Bihar and Orissa, centre and Ranchi, Madras and Madras, Punjab and North West and Lahore, और इसके बाद seven united provinces based and Allahabad. तो इससे हम देखते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के नीचे जो हमारा मॉडर्न UPSC और स्टेट Civil Service है, इसकी जो है ओरिजिन जो है हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। सो स्टूडेंट, ये थी थोड़ी सी आज मैंने हिस्ट्री जो आप लोगों से शेयर किया है कि इंडिया में जो Civil Services है इसका किस तरह से हिस्टोरिकल इवोल्यूशन होता है और क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेट्स और कमेटीज़ और जो गवर्नर जनरल हैं इसमें अपना रोल प्ले करते हैं। इसे आप अच्छी तरह से रिवाइज़ कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर अक्सर प्री या Mains पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे डाले जाते हैं। आगे भी मैं आपके, आपके लिए इस तरह के इंपॉर्टेंट और रेलिवेंट टॉपिक जो है वो रेगुलर बेसिस पे लेके आऊँगा, ताकि आपका जो मॉडर्न इंडियन की हिस्ट्री है वो बहुत बढ़िया तरीके से आप इसे ऑर्गेनाइज कर सकें। Thank you very much for the today's lecture.